नमस्कार बंधुवर, कल शाम मैं रांची में था और श्रद्धा वश और रांची का प्रसिद्ध मंदिर, पहाड़ी मंदिर जो भगवान शिव को समर्पित है, दर्शनार्थ वहां गया। दीपार्पण करने के बाद अचानक एक प्रेरणा मिली कि तुम इतने तीर्थों में जाते हो, इतने मंदिरों में दर्शन करते हो, उनमें से कई ऐसे मंदिर और तीर्थ स्थल हैं जिनके संबंध में लोगों को जानकारी नहीं है। क्यों न तुम इस कार्य को भी करो और अपने माध्यम से तीर्थ महत्तम, उन तीर्थों के महत्व की चर्चा करो, जिससे लोगों में धर्म के प्रति, तीर्थ के प्रति जागरूकता बढ़े। तो मित्रों, आज मैं उसी प्रेरणा के फलस्वरूप तीर्थों के महत्व को बताने के लिए इस वीडियो सीरीज को शुरू कर रहा हूं, जिसमें भारत के विभिन्न तीर्थों के संबंध में जहां मैं जाता हूं वहां का अनुभव और वहां के महत्व के संबंध में मैं चर्चा करूंगा। तो आइए मित्रों, आज हम शुरू करते हैं एक ऐसे तीर्थ के संबंध में बात करके जो वास्तव में शुरुआत ही है, वह सृष्टि का शुरुआत ही उसी तीर्थ से हुआ है। मित्रों, वह जगह है kumbakonam. यह तमिलनाडु राज्य के तंजावुर जिले में स्थित है यह kumbakonam शहर। वास्तव में यह शिव की नगरी है। लोगों के अनुसार और असल पुराण के अनुसार इस शहर में एक हजार से अधिक मंदिर है। ऐसा कहा जाता है कि जो पाप आप इस धरती पर करते हैं इस वसुंधरा में रहकर जो पाप आपसे हो जाते हैं, जाने या अनजाने, उन सभी पापों से मुक्ति आपको काशी में मिलती है। लेकिन यदि वह गलती, वह पाप जो काशी में ही हो जाए, वह कहाँ धुलेगा? तो किदवंती है, वहाँ के विद्वानों का यह कहना है, यह स्थल पुराण में ऐसा वर्णित है कि जो पाप आप धरती में करेंगे वह काशी में धुल जाएगा, लेकिन अगर काशी में भी गलती हो जाए, वहाँ भी पाप आपसे हो जाए, तो उस पाप को भी धोने की क्षमता उस शहर kumbakonam में है। kumbakonam में समस्त पापों को धोने की शक्ति है। मित्रों, किदवंती यह है कि जब इस सृष्टि का जल प्रलय हो रहा था तो भगवान विष्णु ने सभी जीवों के बीज को, सीड को एक घड़े में सुरक्षित रख दिया, ताकि जब यह प्रलय की अवधि समाप्त हो तो इस धरती पर पुनः जीवों का निर्माण किया जा सके। वृक्ष, जानवर, मनुष्य, समस्त योनि का जो सीड था उसे घड़े में बंद कर दिया और घड़े में बंद करके उसे हिमालय के ऊपर रख दिया। जल प्रलय तेजी से हो रहा था, जल का स्तर लगातार ऊपर उठता जा रहा था, उठता जा रहा था, उठता जा रहा था। हालाँकि वह कुंभ, वह घड़ा जो हिमालय के ऊपर में रखा हुआ था, फिर भी वह जल ने धीरे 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 उस घड़े को अपने आगोश में ले लिया। अब वह घड़ा जब जल में आ गया तो ऊपर से नीचे की ओर ही जाएगा, उत्तर से दक्षिण की ओर ही बढ़ेगा, ऐसा माना गया है। तो वह घड़ा बहते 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 जा करके एक स्थान पर टिका। जब जल, जल प्रलय समाप्त हुआ तो अंतिम समय वह घड़ा जहाँ पहुँच पाया वही स्थान है kumbakonam. उस कुंभ के नाम पर ही उस शहर का नाम पड़ा है kumbakonam.
जहां वहां घड़ा जब अवस्थित हुआ तो कहा जाता है कि भगवान शिव ने शिकारी का वेश धारण करके वहां आए और अपने तीर से उस कुंभ को तोड़ा और तभी से पुनः इस सृष्टि में जीवन की शुरुआत हुई। तो मित्रों, यह वह स्थान है जहां से जीवन शुरू हुआ है। हम उन तमाम मित्रों को जो तीर्थ करने में रुचि रखते हैं, पर्यटन में रुचि रखते हैं, उनसे जरूर कहूंगा कि आप एक बार इस शहर में जाएं, वहां आपको एक अलग आनंद महसूस होगा। हमने तो देश के लगभग तमाम तीर्थों में भ्रमण किया है, दर्शन पाया है, लेकिन जो आनंद, जो भक्ति हमें kumbakonam में मिली, वैसा अनुभव और कहीं नहीं हमें प्राप्त हुआ। मूलतः यह शिव की नगरी है, लेकिन यहाँ सभी मंदिर मौजूद हैं। विष्णु के भी मंदिर हैं, भगवान राम के भी मंदिर हैं। भगवान राम का वह इकलौता मंदिर जहां वीर हनुमान बिना लेकर के अवस्थित है। बिना यानी ज्ञान, भगवान वहां वीरता के साथ ज्ञान भी देते हैं। वहां एक kumbakonam में एक तालाब है जहां कुंभ लगता है। कहा जाता है कि उसमें स्नान करने मात्र से सभी नदियों में स्नान करने का फल प्राप्त होता है और सभी कुंभ के दर्शन होने का फल मिलता है। शहर के चारों तरफ नवग्रह के अलग-अलग मंदिर अवस्थित हैं। देश में हम ज्योतिष की भाषा में कहें तो अगर सूर्य आपका समस्या है, सूर्य ग्रह से आपको परेशानी है तो आप सूर्य की पूजा करें। चंद्रमा से परेशानी है तो भगवान शिव की पूजा करें।
लेकिन सीधे सूर्य ग्रह की पूजा, चंद्रमा ग्रह की पूजा, गुरु ग्रह की पूजा, शुक्र ग्रह की पूजा, शनि ग्रह की पूजा, राहु ग्रह की पूजा, केतु ग्रह की पूजा, बुध ग्रह की पूजा, अगर सीधे सीधे ग्रह की पूजा करने की अगर जरूरत है जिसका फल निश्चित अधिक फलदायी मिलने वाला है, तो वह संपूर्ण नवग्रहों का मंदिर उस kumbakonam के 20 किलोमीटर के पे-, पेरीफ्री में मौजूद है। और मित्रों, सबसे जो बड़ी बात है पूरे मंदिरों का, वहां कम लोगों को ही हमने देखा कि किसी तरीका का प्रसाद विशेष लेकर वहां जा रहे हैं। सभी मंदिरों का जो मूल प्रसाद है वह केवल दीपक है, वह केवल ज्योति है। केवल ज्योति प्रार्थना के जरिए ही लोग वहां अपनी मुरादें पूरी करते हैं। ऐसे मैं जानता हूं कि दीपक अर्पण करना, ज्योति अर्पित करना एक संपूर्ण पूजा है, लेकिन फिर भी वहां के लोग इस बात को और अधिक और अच्छे ढंग से समझते हैं कि ज्योति की शक्ति क्या है। सभी मंदिरों में नित्य प्रतिदिन लाखों की संख्या में दीपक का दान होता है। लोग दीप अर्पित करते हैं और केवल दीप ही अर्पित करते हैं। कुछ एक ही हो जो खास प्रसाद लेकर के चले जाएं, परंतु मूल चढ़ावा वहां ज्योति ही है, दीपक ही है। यह वहां का एक खास बात है। तो मित्रों, चूंकि हम दीपक पर अनुसंधान कर रहे थे तो उस शहर में पहुंचना हमारे लिए जरूरी था। परमात्मा ने वहां हमको भेजा और इतना सुंदर तीर्थ स्थान के बारे में हमको जानकारी दी और वहां हमें रहने और कुछ कार्य करने, दर्शन करने का अवसर हमें मिला। इसके लिए हम परमात्मा का बहुत शुक्रगुजार हूं। आज बस इतना ही। हम फिर इसी तरह के कोई नए तीर्थ स्थल, धर्म से जुड़ी कुछ नई बातों के साथ आपके समक्ष उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार। परमात्मा की ओर बढ़ें, परमात्मा की ओर चलें। धन्यवाद।